Japanese language सीखते समय जब हम JLPT की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो हमारे सामने एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आता है कि दोकाई यानी कि अनसीन पैसेज को किस तरह से सॉल्व करें, उसके लिए क्या करें, उसकी प्रिपरेशन के लिए क्या करें। हालांकि इसमें बताने के लिए बहुत बहुत कुछ है। जैसे जब मैं क्लास में फॉर एग्जांपल N2 की क्लास में समझाता हूँ, N3 की क्लास में समझाता हूँ, तो थोड़ा सा डिफरेंट होता है, लेकिन मेरी इस वीडियो में पूरी कोशिश रहेगी कि सब कुछ समराइज़ कर पाऊँ। तो दोकाई के लिए हमें क्या करना होता है, दोकाई का मतलब होता है अनसीन पैसेज, जिसमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है। ये लॉन्ग पैराग्राफ भी हो सकता है, शॉर्ट पैराग्राफ भी हो सकता है। तो जैसे शॉर्ट पैराग्राफ होता है उसमें एक ही क्वेश्चन होता है, लॉन्ग पैराग्राफ होता है उसमें चार क्वेश्चंस होते हैं। तो हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, आ, क्योंकि स्टूडेंट्स का यूजुअली ये क्वेश्चन होता है कि आ, जैसे दोकाई तो हमें समझ आ गई लेकिन क्वेश्चन हमारे गलत हो गए, या फिर दोकाई बिल्कुल समझ नहीं आई लेकिन क्वेश्चंस थोड़े बहुत समझ आए, हमने आंसर्स लगाए तो थोड़ा ठीक लग रहा था। तो क्या असली तरीका है दोकाई को प्रिपेयर करने का? Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको दोकाई को 100% समझ के सॉल्व करना है, ऐसा नहीं है। हालांकि फ्रैंकली स्पीकिंग ट्रेनिंग में मैं यही बताता हूँ कि पहले आपको इस लेवल तक पहुंचना है ट्रेनिंग में कि 100% मुझे समझ आए तभी मैं क्वेश्चंस को सॉल्व करूं। उसके लिए आपको 3 बार, 4 बार, 5 बार उसको रीड करना है और फिर क्वेश्चंस को सॉल्व करके देखना है कि मेरी गलती कहाँ हुई। फॉर एग्जांपल आंसर नंबर 3 क्यों है, 4 क्यों नहीं है, अगर 4 है तो 3 में ऐसी कौन सी गलती है, 2 और 1 में भी कौन सी गलती है, गलत वाले गलत क्यों है, कहाँ वो लिखा है पॉइंट जहाँ पर से हमें पता चल रहा है कि वो गलत है। इस लेवल तक की ट्रेनिंग में आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है। लेकिन एग्ज़ाम में ऑब्वियसली ऐसा टाइम इतना मतलब आपको टाइम नहीं मिलेगा, तो एक ही बार में उसको रीड करके एक ही बार में हमारे सारे क्वेश्चंस सही सही निकल आए, सारे, सारे ऑप्शंस हमारे सही हो जाएं, ऐसा कैसे हो सकता है? तो देखिए इसके लिए भी आंसर यही है कि ट्रेनिंग में आप जितना ज़्यादा टाइम लगाएंगे उतने ही ज़्यादा मार्क्स आपके दोकाई में आएंगे। यानी कि ट्रेनिंग में अगर आपने इस मेथड को फॉलो किया है कि मुझे दोकाई को पहले 100% समझना है और फिर चेक करना है गलत वाले गलत क्यों हैं, सही वाले सही क्यों हैं, क्योंकि यूजुअली हम ये देखते हैं कि बड़ा आसान है, हमने हमें सही ऑप्शन तो पता चल गई तो हम आगे बढ़ जाते हैं, हम देखते ही नहीं कि गलत वाले गलत क्यों हैं, ठीक है। हमें कभी-कभी ऐसा होता है कि इजीली हमें पता चल जाता है कि ये सही बात है और लिखा भी है, ठीक है, लेकिन गलत वाले गलत क्यों हैं इसको भी चेक करना एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेनिंग बनता है, एक बहुत ही अच्छी आ, मतलब आपका एक अच्छा ट्रेनिंग का पॉइंट बनता है। तो ये मैं इस पॉइंट के ज़रिए कहना चाहता था। चलिए सेकंड नंबर बात आती है, जब हम दोकाई को रीड कर रहे होते हैं, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जब हम दोकाई को जब रीड करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमें एक लाइन अच्छी तरह से समझ नहीं आई है, तो हम उसको दोबारा रीड करते हैं। ऑब्वियसली बात सही है कि दोबारा तो रीड करेंगे ही अगर हमें वो लाइन अच्छी तरह से नहीं समझ आई, लेकिन और करना भी यही है। लेकिन जो मैं कहना चाहता हूँ ये है कि अगर आप एक लाइन रीड करके दूसरी लाइन, फिर तीसरी लाइन, फिर चौथी लाइन, फिर पांचवी लाइन, इस तरह से अगर आप Dokkai को रीड करके आंसर तक पहुंच पा रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपका स्पीड का लेवल बिल्कुल ठीक है। अ, मतलब आ- आप ऑलमोस्ट एग्जाम को सक्सेसफुली, Dokkai के सेक्शन को सक्सेसफुली करने के लिए रेडी हैं, ठीक है। लेकिन अगर वो नहीं है तो पहले अपनी ट्रेनिंग इस चीज़ की लाइए कि मुझे अपनी स्पीड बढ़ानी है। ऑब्वियसली स्पीड बढ़ाने के लिए भी यही है कि आपको उसी Dokkai को रिपीट करके बढ़ना है। आप देखेंगे पहली बार में अगर मुझे 10 मिनट लगे हैं तो अगली बार में 5 मिनट लगेंगे, और उससे अगली बार अगर आप तीसरी बार उसको रीड कर रहे हैं, इतनी हिम्मत बची आप में कि तीसरी बार भी मैं उसको रीड करूँगा, तो 2 मिनट ही लगेंगे, ठीक है। और इसका मतलब ये नहीं है कि आपको 2 मिनट में तेज़ी से रीड करना है कि मुझे अपनी स्पीड बढ़ानी है, सब कुछ समझ आते हुए आपको रीड करना है, ये है कहने का मतलब, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 3। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब स्टूडेंट्स Dokkai पढ़ते हैं तो उनको लगता है कि हम Dokkai क्यों नहीं पढ़ पा रहे, क्योंकि हमें कांजी नहीं आती, या वो हमें वोकेबलरी नहीं आती जो उसके अंदर वोकेबलरी दी हुई है हमें आती नहीं, तो ऑब्वियसली हम Dokkai तो कर ही नहीं सकते और हमें वापस अपनी वोकेबलरी को स्ट्रॉन्ग करने जाना पड़ेगा, ठीक है। अच्छी बात है, मतलब सुनने में बिल्कुल सही भी लग रहा है। तो फिर वो क्या करते हैं, वोकेबलरी और कांजी और इस सब में घुस जाते हैं और <clears throat> कांजी सीखना शुरू करते हैं, कांजी लिखना शुरू करते हैं, वोकेबलरी सीखना शुरू करते हैं। फिर किसी दिन उनको ध्यान आता है कि अच्छा अच्छा अभी तो Dokkai बड़े दिनों से हमने नहीं करी है, चलो करते हैं। फिर एक और पैराग्राफ की प्रैक्टिस करते हैं, फिर से उनको यही फीलिंग आती है अरे आ, क्योंकि ऑब्वियसली वो सारी जो हमने पढ़ ली है वो सारी अभी इसमें आई नहीं है वोकेबलरी, तो हमें वापस वोकेबलरी में जाना पड़ेगा। तो इसलिए वो अपना सारा टाइम, जितना भी उन, उनका टारगेट टाइम है, चाहे वो छः महीने है चाहे एक साल है, वो सारा टाइम उसके अंदर ही लगा देते हैं, सारा टाइम वोकेबलरी ही सीखने में लगा देते हैं। और इवेंचुअली वोकेबलरी भी उतनी स्ट्रांग हो नहीं पाती कि वो पूरी Dokkai को सॉल्व कर, कर दे, ठीक है। तो आपको ये दोनों प्रैक्टिस साथ साथ करनी चाहिए पहले ही दिन से। पहले ही दिन से अगर आप एडवांस लेवल के स्टूडेंट हैं तो पहले दिन से, अगर n5 के स्टूडेंट हो तो चलो मैं ये नहीं कहता पहले दिन से आप Dokkai करो क्योंकि हो नहीं पाएगा। n5 में तो ऑब्वियसली आपको लैंग्वेज को बिल्डअप करते करते फिर इवेंचुअली Dokkai पर जाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप N4, N3 या N2 के स्टूडेंट हैं तो आपको पहले ही दिन से Dokkai उसी लेवल की करनी चाहिए, चाहे उसकी वोकेबलरी आपको आती है या नहीं आती है। वोकेबलरी नहीं आती है तो उस Dokkai से ही मैं उस वोकेबलरी को सीख लूँ, ठीक है। और वो बल्कि ज़्यादा अच्छी अच्छा मीनिंग आपको देगी इंग्लिश के बजाय, वो ज़्यादा अच्छा मीनिंग देगी। क्यों? क्योंकि वो एक तो पूरा सेंटेंस है, दूसरी बात वो सेंटेंस की स्टोरी भी आपको, कहने का ये मतलब है कि आपको वोकेबलरी तो ऑब्वियसली सीखनी ही सीखनी है, लेकिन उसको Dokkai से अगर आप सीख पाएँ तो और भी अच्छा है, और भी बेटर है। आपकी Dokkai की भी प्रैक्टिस हो गई और वोकेबलरी का भी ज़्यादा अच्छी तरह से मीनिंग पता चल गया। इन तीन पॉइंट्स को भी अगर आप पहले दिन से फॉलो करना शुरू कर गए और पहले दिन से ही आपने अपनी आदत बना ली कि डेली मुझे एक Dokkai तो सॉल्व करनी ही करनी है, इन दो तीन बातों को ध्यान रखते हुए कि स्पीड मेरी एक लाइन के बाद दूसरी लाइन, दूसरी लाइन के बाद तीसरी लाइन। अगर नहीं हो पा रहा तो कोई बात नहीं, रिपीट करना है, ठीक है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि आपको कम से कम चार बार या पांच बार Dokkai को सॉल्व करना है, हर बार ये देखते हुए कि गलत वाला गलत क्यों है, वो कहाँ लिखा है, कौन सी ऐसी बात है जिससे पता चल रहा है कि वो गलत है और सही वाला सही क्यों है, कौन सी ऐसी बात है जिससे हमें पता चल रहा है कि सही वाला सही क्यों है। और तीसरा पॉइंट कि आपको वोकेबलरी जो है वो Dokkai से ही सीखनी है। इनफैक्ट इसके ऊपर मैं ज़्यादा जोर देना चाहता हूँ क्योंकि अगर आप सारी वोकेबलरी Dokkai से ही सीखना शुरू कर गए तो प्लीज़ बिलीव मी आपका बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल बन जाएगा बहुत ही शॉर्ट टाइम में। आप JLPT तो क्या बल्कि आप सभी एग्जाम्स के लिए भी प्रिपेयर हो जाएंगे, इंटरव्यू तक के लिए आप प्रिपेयर हो सकते हैं और अपनी आ, मतलब फ्यूचर के लिए आपको Japanese language का जहाँ जहाँ जैसे भी यूज़ करना है उसके लिए आप बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर हो जाएंगे, ठीक है। और इवेंचुअली ये सारा कोर्स मटेरियल आपको कहाँ मिलेगा ये मैं बताना चाहता हूँ, वो है nihongomax डॉट कॉम पर, जहाँ पर आपको Dokkai, chokai, मोजिगोई और बुम्पो वगैरह सब कुछ सेक्शन वाइज डिवाइडेड होगा और JLPT के हिसाब से डिवाइडेड होगा क्लासेस के अंदर। तो आज ही जाकर देखिए nihongomax डॉट कॉम।